हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है श्रवण कुमार और आप लोग देख रहे हैं Indian Jugad Tech. दोस्तों, आप लोग को पता है रिलायंस जियो अपनी जो 5G services है वो आप लोग के लिए इस दिवाली पर लेकर आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इस दिवाली पर जो बड़े सिटीज है जैसे दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलोर, मुंबई, यहाँ पर सभी बड़े सिटीज में रिलायंस जियो की जो 5G services है वो आप लोग के लिए अवेलेबल होने वाली है। लेकिन इसी के साथ आप लोग के लिए एक और गुड न्यूज आ रही है कि इसी दिवाली आप लोग के लिए रिलायंस जियो का जो 5G phone है, जो स्मार्टफोन होने वाला है वो भी काफी कम प्राइस में, जी हाँ दोस्तों, वो भी यहाँ पर आने वाला है। तो फिलहाल रिलायंस जियो के 5G phone के जो यहाँ पर सभी स्पेसिफिकेशंस है वो यहाँ पर लीक हो चुके हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि रिलायंस जियो के 5G phone में क्या कुछ स्पेसिफिकेशंस आपको देखने को मिलेंगे, कितनी इसकी कीमत होगी, सारी जो डिटेल है दोस्तों वो आज के इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आ रहा है उसको आप प्रेस कीजिए और जो साइड में बेल आइकन आता है उस पर जो है आप क्लिक कीजिए और बाद में आप जो है ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए ताकि आप पाएँ लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले Indian Jugad Tech पर।
तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि रिलायंस जियो ने अपनी 5G services यहां पर अनाउंस कर दी है। खुद यहां पर मुकेश अंबानी जी के द्वारा अनाउंस की गई थी कि दो महीने बाद यानी कि दिवाली के ऊपर आप लोगों के लिए 5G services यहां पर उपलब्ध हो जाएंगी, जो कि जो है बड़े सिटीज होने वाले सिर्फ वहां पर उपलब्ध होने वाले, लेकिन जो छोटे सिटीज होने वाले या गांव होने वाले वहां पर नेक्स्ट ईयर दिवाली तक आप लोगों के लिए सारी जो चीजें हैं वो अवेलेबल हो जाएगी 5G वाली। जी हाँ दोस्तों, 5G services अगली दिवाली तक सभी लोगों को अवेलेबल हो जाएगी रिलायंस जियो की, लेकिन उससे पहले भी अवेलेबल हो सकती है। ऐसा कुछ नहीं कि दिवाली तक, नेक्स्ट दिवाली तक ही सभी लोगों के लिए अवेलेबल होगी। अभी यहां पर जो रिलायंस जियो की 5G services है नेक्स्ट मंथ यानी कि अगले महीने अक्टूबर में आप लोगों के लिए बड़े सिटीज में स्टार्ट होंगी। लेकिन उससे पहले यहां पर रिलायंस जियो के द्वारा यह भी अनाउंस किया गया था कि वो अपना एक 5G phone भी लेकर आ रहे हैं जो कि एक स्मार्टफोन होगा। तो उसी के बारे में फिलहाल हम यहां पर बात कर रहे हैं। जैसा कि आप लोगों को पता होगा रिलायंस जियो ने पिछले साल अपना यहां पर जो जियो फोन नेक्स्ट था वो भी लॉन्च किया था, जो कि एक स्मार्टफोन था, और, और वो अब आपको चार हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहा है, यानी कि साढ़े चार हजार रुपए में आपको एक फोर जी स्मार्टफोन मिल रहा है। साथ में आपको बंडल प्लान भी वहां पर दिए जा रहे हैं। तो ऐसा ही इस बार भी होने वाला है। यहां पर रिलायंस जियो का जो फाइव जी स्मार्टफोन होने वाला है उसके बारे में फिलहाल आप लोग को बता देता हूं कि यहां पर गूगल कंपनी के साथ में मिलकर इस स्मार्टफोन को बनाया जा रहा है और इसमें आपको गूगल की तरफ से जो प्रगति ओएस है वो यहां पर देखने को मिलेगा, जिसमें आपको काफी अच्छा स्मूथ जो ओएस है वो देखने को मिलेगा। किसी तरह का कोई भी ब्लोटवेयर यहां पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। साथ में मैं आपको बता देता हूं जो स्पेसिफिकेशंस होने वाली है फोन की वो क्या कुछ होने वाली है। तो यहां पर इस स्मार्टफोन में आपको 6.5 इंच का एक एच डी प्लस डिस्प्ले मिलेगा। जी हां दोस्तों, यहां पर इस बार आपको एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि I P S L C D वाला पैनल होने वाला है। रैम की बात करें तो चार जीबी की रैम मिलने वाली है और बत्तीस जीबी का इंटरनल स्टोरेज यहां पर आपको देखने को मिलेगा। साथ में मेमोरी कार्ड का जो ऑप्शन है वो भी आपको देखने को यहां पर मिल जाएगा। इसी के अलावा प्रोसेसर की बात करें तो क्वालकॉम की तरफ से आने वाला फोर एटी चिपसेट जो है वो आपको यहां पर देखने को मिलेगा, जो कि एक फाइव जी चिपसेट होने वाला है। साथ में यहां पर आपको जो है डुअल रियर कैमरा सेटअप मिलेगा, यानी कि दो कैमरा रियर में आपको देखने को मिलेगा। मेन कैमरा आपका 13 मेगापिक्सल का होगा, साथ में जो डुअल लेंस होने वाला है वो आपको यहाँ पर दो मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस मिलने वाला है, यानी कि सेम वही कैमरा सेटअप जिस तरह से जियो फोन नेक्स्ट में मिला था जो कि काफी अच्छा था, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। फ्रंट में आपको 8 मेगापिक्सल का जो कैमरा है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। 5000 एमएच की बड़ी बैटरी आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि आप लोगों को पता है 5G में काफी ज्यादा बैटरी यहाँ पर यूज होती है, तो इस, तो इसलिए 5000 एमएच की बैटरी यहाँ पर दी गई। साथ में 18 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी आपको मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इस बार आपको 18 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। साथ में आपको टाइप सी वाला पोर्ट भी इस बार देखने को मिलेगा, यानी कि माइक्रो यूएसबी पोर्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो सभी लेटेस्ट जो फीचर है इस बार वो आपको जियो के 5G phone में देखने को मिल जाएंगे। और यहां पर इस स्मार्टफोन की जो कीमत होगी वो भी काफी कम होगी और इसी के साथ कुछ बंडल्ड ऑफर भी आपको देखने को मिलेंगे जो कि प्रीपेड ऑफर होने वाले, यानी कि वो आपको फोन के साथ में ही देखने को मिल जाएंगे। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस जिस प्राइस में आपने फोन खरीदा उसी प्राइस में वो सारे ऑफर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे एक साल वाला फ्री ऑफर हुआ या छह महीने वाला फ्री ऑफर हुआ, वो सारी चीजें इस फोन के साथ में आपको देखने को मिल जाएंगी इस दिवाली के ऊपर। तो आप लोगों के लिए जियो का 5G phone इस दिवाली पर आने वाला है, जिसकी जो कीमत होने वाली है दोस्तों वो करीबन दस हजार रुपए के आसपास होने वाली है। जब तो रिलायंस जियो अपना जियो का 5G phone यहां पर लेकर आ रहा है जो कि दस हजार रुपए के आसपास आपको पड़ेगा। काफी अच्छे फीचर्स के साथ में ये फोन आपको मिलेगा। वैसे आप लोग बताना कि आपके पास फिलहाल 5G phone है या नहीं है, वो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से बताना। और आप लोग को यहां पर रिलायंस जियो के जो यहां पर 5G phone के जो स्पेसिफिकेशंस है वो यहां पर कैसे लगे वो भी आप लोग यार नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से बताना कि दस हजार रुपए के आसपास अगर आपको एक 5G phone मिलता है वो भी बंडल्ड ऑफर के साथ में, क्या आप उसे खरीदना पसंद करेंगे या नहीं करेंगे, वो आप लोग यार जरूर से बताना, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूं आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।